Hello friends, welcome to G World Education Point, a smart way of learning. आज है 25 जून और आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ GK एंड Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आने वाले आपके सभी एग्जाम्स के लिए ज़रूरी रहेंगे। तो आइए चलते हैं हमारी आज की वीडियो के पहले क्वेश्चन पर। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, Who has launched Satyabhama portal developed by National Informatics Centre Mines Informatics Division? Satyabhama नाम का जो पोर्टल है वो किसने लॉन्च किया है, जो नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर्स ने बनाया था? तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा प्रहलाद जोशी, यानी कि आंसर नंबर डी इसका हमारा सही हो जाएगा। अब यहाँ पे वर्ड आया है सत्यभामा। सत्यभामा की फुल फॉर्म क्या है? Science and technology Yojana for Atmanirbhar Bharat in mining advancement. क्या, क्या फुल फॉर्म है? Science and technology Yojana for Atmanirbhar Bharat in mining advancement. ये सत्यभामा की फुल फॉर्म हो जाएगी। आइए चलते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन है, Which Indian company become the first Indian company to reach a market capitalization of rupees 11 trillion? 11 trillion की मार्केट कैपिटलाइजेशन पे पहुंचने वाली कौन सी भारतीय कंपनी पहली हो गई है? तो इसका हमारा आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी, यानी कि रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ये इले-, अ, 11 ट्रिलियन पे पहुंचने वाली पहली भारतीय कंपनी है। अब बात आती है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की, तो इसके फाउंडर कौन थे? धीरूभाई अंबानी। और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 8 मई को नाइनटीन नाइंटी, 1973 में। तो ये इसकी स्थापना का दिन है। आइए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, Who has been appointed as the next ambassador of India to Finland? India के नेक्स्ट एम्बेसडर फिनलैंड में किसे अपॉइंट किया गया है? तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा रवीश कुमार, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। तो ये है मैप में फिनलैंड। फिनलैंड की कैपिटल क्या है? हेलसिंकी। फिनलैंड के प्रेसिडेंट का नाम क्या है? साउली निनिस्टो। फिनलैंड की करेंसी क्या है? यूरो। इतना आप फिनलैंड के बारे में ज़रूर याद रखें। आइए चलते हैं हमारे वीडियो के अगले क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, Which city is host to the 107th edition of the Indian Science Congress ISC? Indian Science Congress के 107वें एडिशन को कौन सी सिटी होस्ट करने वाली है? तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा बेंगलुरु, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब मैप की बात करें तो मैप में कर्नाटका यहाँ है। कर्नाटका की कैपिटल क्या है? बेंगलुरु। कर्नाटका के सीएम का नाम क्या है? बी एस येदियुरप्पा। कर्नाटका के गवर्नर का नाम क्या है? वजुभाई वाला। और कर्नाटका की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की अगर बात करें तो उसमें कौन कौन सी हैं? Bhadra wildlife sanctuary, Sharavati valley wildlife sanctuary और ब्रह्मगिरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। इतना आप कर्नाटका के बारे में ज़रूर याद रखें। आइए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, SSB was previously known as, जो एसएसबी है वो पहले किस नाम से जानी जाती थी? तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि स्पेशल सर्विस ब्यूरो। एसएसबी पहले स्पेशल सर्विस ब्यूरो के नाम से जानी जाती थी। अब पहले कब जानी जाती थी? तो बात करें दो हज़ार, 2001 से अगर हम पहले की बात करते हैं तो 2001 से पहले एसएसबी स्पेशल सर्विस ब्यूरो के नाम से जानी जाती थी। एसएसबी की अभी फुल फॉर्म क्या है? सहस्त्र सीमा बल। क्या फुल फॉर्म है? सहस्त्र सीमा बल। आइए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, which Indian city is selected to host the global health care summit two, uh, 2021? 2021 में ग्लोबल हेल्थ केयर समिट को होस्ट करने के लिए किस सिटी को सेलेक्ट किया गया है? तो इस, इसका हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, option number C Visakhapatnam इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा। यानी कि जो global health care summit two, uh, 2021 है वो कहाँ पे होने वाला है? विशाखापट्टनम में। अब बात आई है विशाखापट्टनम की, तो अगर मैं बात करूँ आंध्र प्रदेश की, आंध्र प्रदेश मैप में यहाँ है। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? अमरावती। आंध्र प्रदेश के सीएम का नाम क्या है? वाई एस जगमोहन रेड्डी। और आंध्र प्रदेश के गवर्नर का नाम क्या है? विश्वभूषण हरि चंद, चंदन। क्या नाम है गवर्नर का? विश्वभूषण हरिचंदन। आइए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, who is the writer of book Legend of Suheldev the king who saved India, published by the Westland Publication Private Limited. Westland Publication Private Limited ने जो बुक लिखी थी Legend of Suheldev the king who saved India, उसके लेखक कौन है? तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा सी, यानी कि अमीश त्रिपाठी। अमीश त्रिपाठी इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर।
आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, who has been renominated as a part of non official director on RBI central board for two years from third March 2020। Third March 2020 से किसे दोबारा से नॉमिनेट किया गया as a part time non official director के पद पर दो साल के लिए? तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी, यानी कि नटराजन चंद्रशेखरन, ये इसका आंसर सही हो जाएगा। अब बात आई है आरबीआई की। आरबीआई की अगर हम बात करें, आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? एक अप्रैल 1935 को। कब हुई थी? एक अप्रैल 1935 को। आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और आरबीआई आरबीआई के जो अभी प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर है उनका नाम क्या है? शक्तिकांत दास। क्या नाम है गवर्नर का? शक्तिकांत दास। आइए चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की ओर। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, in which year the first bank of India, Bank of Hindustan was establish. Bank of Hindustan जो इंडिया का पहला बैंक था वो कब एस्टेब्लिश किया गया था? इसका हमारा क्या आंसर क्या होगा? आंसर नंबर बी 1770, यानी कि 1770 में बैंक ऑफ हिंदुस्तान स्टेब्लिश किया गया था। अब बैंक ऑफ हिंदुस्तान जो है ये स्टेब्लिश किसने किया था? ये आ, हिंदुस्तान के अंदर खोला गया, ब्रिटिशर्स के द्वारा बैंक था जो ईस्ट इंडिया कंपनी ने खोला था। और इसकी स्थापना कहाँ पे की गई थी? इसका हेड ऑफिस जो रखा गया था वो कैलकाटा में रखा गया था। आइए चलते हैं हमारे इस वीडियो के आखिरी क्वेश्चन की ओर। तो आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है, which of the following was the first bank managed by Indian. तो पहले हमने बात की थी कि इंडिया में सबसे पहले बैंक कौन सा खोला गया था। अब हम बात कर रहे हैं कि सबसे पहला बैंक जो इंडियंस ने खोला था, ठीक है। तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा Punjab national bank. Punjab national bank इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा। काफ़ी बच्चे कंफ्यूज होते हैं, लेकिन जो पहला बैंक इंडियन ने खोला था, ठीक है, वो है पंजाब नेशनल बैंक। अब बात आई है पंजाब नेशनल बैंक की, तो पंजाब नेशनल के बैंक के बारे में कुछ बात करते हैं। पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना कब हुई थी? 19 मई अट्ठारह सौ चौरानवे में। और कहाँ पे हुई थी? लाहौर, पाकिस्तान में। कब हुई थी स्थापना? 19 मई अट्ठारह सौ चौरानवे। इसके फाउंडर कौन थे? इसके फाउंडर थे लाला लाजपत राय और दयाल सिंह मजीठिया, ये इसके फाउंडर थे। इसका हेडक्वार्टर अभी प्रेजेंट टाइम पे कहाँ पे है? अभी प्रेजेंट टाइम पे इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। और अभी प्रेजेंट टाइम पे इसके सीईओ कौन है? एस एस मल्लिकार्जुना राव। क्या कौन है इसके सीईओ? एस एस मल्लिकार्जुना राव, ये इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। आगे हमारे साथ बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि हम अच्छे से अच्छा कंटेंट आप लोगों के लिए ला सके जो आपके एग्जाम्स में आपकी हेल्प कर सके। Thank you so much, thanks for watching.